नमस्कार, ख़बरें अभी तक देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ कीर्ति कंसल। आज हम फिर से हाजिर हैं pious आयुर्वेदा के खास कार्यक्रम के साथ और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर इंद्रजीत कौर, जो कि एमडी हैं वैश्विक वैशजा कल्पना में, माफ कीजिएगा। तो आज हम बात करेंगे वात, पित्त और कफ की। कल हमने पूरे इस एपिसोड में बात की थी कि वात, पित्त, कफ क्या है, लेकिन आज हमारे दर्शकों को जानकारी दीजिए कि इसकी विस्तृत जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंच सके।
अ, जैसा मैंने कल भी बताया था कि हमारी बॉडी में तीन त्रिदोष होते हैं जिसको हम लोग बेस में मान के चलते हैं, वात, पित्त और कफ। वात बॉडी में कोई भी मूवमेंट होती है, वो चाहे हृदय का अ, हमारा जो पैल्पिटेशन है, हृदय का धड़कना है, हमारी आइज़ की मूवमेंट है, किसी भी तरीके की मूवमेंट है हमारी बॉडी में, अ, चलायमानता हम लोग इसको बोलते हैं, तो वो वात के कारण होती है। और बॉडी में एग्रेशन है, मेटाबॉलिज्म है, किसी तरह की, की जैसे ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जीज हम लोग कहते हैं, जो हम लोग खाना खाते हैं वो डाइजेस्ट होता है, तो वो सारी चीज़ें पित्त में मानी जाती हैं। और जहाँ पे अ, अ, स्निग्धता में या हम लोग कहते हैं कि जो भी बॉन्डिंग है वो सारी कफ का कारण है। कफ के कारण जैसे म्यूकस मेम्ब्रेन है, हमारी लाइनिंग है हर जगह बॉडी के पार्ट्स में, तो वो सारा कफ का काम है। तो हमारी बॉडी ऐसे तीन तरीके से चलती है, वात, पित्त और कफ। इन चीज़ों को हम लोग बेस मान के चलते हैं। और बॉडी के सारे जो पार्ट्स हैं हमारे ब्रेन, मतलब ब्रेन से लेके पैरों तक, उसमें हर जगह हमारी वात, पित्त और कफ तीनों को डिवाइड किया हुआ है, हर ऑर्गन्स को कि ये ऑर्गन्स हैं ये कफ से रिलेट करते हैं, ये ऑर्गन्स हैं वात से रिलेट करते हैं और ये पित्त से रिलेट करते हैं।
जी।
तो अ, ये हम लोग आ, आज अपने दर्शकों को बताएंगे कि कैसे कैसे सारी चीज़ें
जी, जिस तरह से आपने बताया कि हमारा शरीर तीन बेसिकली तीन चीज़ों पर चलता है, वात, पित्त और कफ।
और कफ, हाँ।
और आजकल ज़्यादातर देखा जा रहा है कि खांसी की प्रॉब्लम है लोगों को और ज़ुकाम की समस्या सामने आ रही है। कुछ लोग जो हैं बचपन से ही इन चीज़ों का शिकार होते हैं। तो आज हमारे चैनल के माध्यम से कौन सी वो चमत्कारी जड़ी बूटियां हैं जिसको लेकर के इन रोगों से छुटकारा पाया जा सकता है?
अ, देखो, ये बॉडी में इम्यूनिटी की कमी हम लोग बोलते हैं कि बाय बर्थ कई बच्चे होते हैं जो जिनमें मतलब at the time of birth कोई ना कोई हमारी बॉडी का पार्ट कमज़ोर रहता है, तो उस हिसाब से हर बच्चे को मैं कहूँ कि बचपन से लेके हमें वही चीज़ें हम, हमें परेशान करती हैं। तो ये हम लोग जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे इस प्रोग्राम में वैसे वैसे मैं बताती जाऊंगी कि कैसे ये सारी चीज़ें रिलेट करते हैं at the time of birth. आज हम लोग अगर कफ को लेके चलते हैं या खांसी को लेके चलते हैं तो बच्चे बहुत ज़- अ, उनकी ये जो गले में लिम्फ नोड्स हम लोग इसको बोलते हैं, लिम्फ नोड्स इनमें इन्फेक्शन होती है। बॉडी में कोई भी इन्फेक्शन होगी तो हमारे जो अ, शरीर की प्रतिरोधक क्षमता हम लोग बोलते हैं जिसको, तो वो खुद को जब फाइट करती है इन्फेक्शन को तो कहीं ना कहीं वो लिम्फ नोड जो है हमारे एनलार्ज होने शुरू हो जाते हैं, जिसको टॉन्सिलाइटिस भी बोल देते हैं, जिसको अ, तो उससे क्या होता है कि वो गला में चोकिंग वगैरह होनी शुरू हो जाती है। बच्चे इतना तो बता नहीं पाते, जब छोटे होते हैं तो उनको उन- वो परेशान होना शुरू हो जाते हैं। तो उसमें सबसे बेस्ट जो चीज़ हम लोग बोलते हैं वो स्टीम होती है कि भाप से कोई भी स्वेलिंग है वो हम लोग जब स्टीम देते हैं तो वो स्वेलिंग कम हो जाती है उससे। तो कैम्फर जो है या सेंधा नमक है या फिटकरी है, ये सारी चीज़ों की अगर हम लोग स्टीम देते हैं तो उससे बहुत जल्दी लिम्फ नोड जो हैं वो श- अ, मतलब सबसाइड हो जाते हैं और खांसी ज़ुकाम वो एयर पैसेज ओपन हो जाएगा, आपको सांस लेना कंफर्टेबल हो जाएगा, तो आपकी वो दिक्कत ठीक हो जाएगी। और साथ साथ हम लोग लंग्स को टोन अप करने का भी काम करते हैं इसमें। अ, अ, सबसे इजी जो अ, आयुर्वेद में लेके चले हम लोग तो सबसे अच्छी चीज़ होती है अ, हनी और अदरक का रस। अदरक का रस घर में, हर घर में अदरक मिल जाता है, तो कि- बच्चों को कोई भी दिक्कत हो, खांसी ज़ुकाम अगर कफ वगैरह होती है तो अदरक का रस और हनी मिला के दे दो। अगर हनी भी नहीं है तो आप थोड़ा सा जैसे इक्वल क्वांटिटी में अगर एक चम्मच आप अ, अदरक का जूस लेते हैं तो उसमें उतना ही मात्रा में आप, आप गुड़ भी मिला के अगर दे देते हैं तो एक सिरप सा बन जाता है, बच्चों को बहुत जल्दी उससे आराम आ जाता है। अगर बहुत ज़्यादा क्रॉनिक प्रॉब्लम्स हैं तो ज़रूर आप कंसल्टेशन ज़रूर ले रहे हैं ना, अ, मतलब ट्राई नहीं करते रहना चाहिए, बच्चे को दिक्कत नहीं होनी चाहिए सांस लेने में या किसी और तरीके में।
जी। और इस वक्त हमारे साथ मंडी से राकेश जुड़ गए हैं। जी राकेश, कहिए क्या जानकारी है?
हेलो मैम नमस्कार।
नमस्कार।
मैडम जी मेरा ना ये मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये ना मुझे ना सर्वाइकल की प्रॉब्लम है। तो मेरी ना मेरी गर्दन जो है सारी सूजी हुई है मैम।
ओके। हाँ हाँ।
तो मैं आपसे एडवाइस लेना चाहता हूँ मैम। और साथ ही दूसरे ना मेरे ना ये मेरे गले में ना मैम कुछ इन्फेक्शन सा हो रहा है, जैसे ना कुछ अटक रहा है जैसे ना।
अटक रहा है।
हाँ गले में भी ना मैम, और जैसे मैं कुछ निगलता हूँ, जैसे कोई चीज़ निगलता हूँ, पानी पीता हूँ तो मुझे ना थोड़ी सी कभी कभी पेन होती है इसमें।
हम्म हम्म। ओके। अ, ये जो गले में आपको पेन होती है इसके लिए तो आप गर्म पानी में नमक डाल के अगर लेंगे और उसमें हल्की सी थोड़ी सी स्फटिका या फिटकरी हम लोग जिसको बोलते हैं, अगर वो डाल के आप लेते हैं, पी भी लेते हैं और गार्गल्स करते हैं, दोनों चीज़ों में से आप कुछ भी कर सकते हैं, उससे आपको बहुत जल्दी आराम आ जाएगा।
और सेकंड जो आप सर्वाइकल की बात कर रहे हैं तो सर्वाइकल के लिए काफ़ी सारे रीजंस होते हैं। सबसे पहले तो आपको अपना पोस्चर ठीक करना पड़ेगा। medicines इफ़ेक्ट करती हैं हमें सर्वाइकल में, मतलब उससे आपको जो इन्फ्लेमेशन है, आप जो बोल रहे हैं बहुत स्वेलिंग आ रही है, तो स्वेलिंग आपकी ठीक हो जाएगी।
अच्छा जी।
अ, कोई भी आप लोकली ऑयल वगैरह की मसाज करेंगे उससे आपकी स्वेलिंग एकदम से ठीक हो जाएगी। अ, जैसे आप सिर्फ सरसों का तेल है उसमें भी कैम्फर डाल के आप अ, अ, मसाज करेंगे जहाँ पे भी आपकी स्वेलिंग है तो वो ठीक हो जाएगी। बट आपको अपना पोस्चर ठीक करना पड़ेगा लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट्स के लिए। आप अगर ये सोचो कि मैं मेडिसिन लेके ठीक हो जाऊंगा तो नहीं, आपका ये कहीं ना कहीं पोस्चर आपका गल, गलत है जिसके कारण आपको दिक्कत आ रही है मुझ इतनी यंग एज में। तो आपको सर्वाइकल रोटेशन एंड ये जो अ, बाजू की मूवमेंट आपको करनी पड़ेगी, तो उससे आपको बेनिफिट मिलेगा। तो Okay.
ठीक है मैम, thank you.
तो हम लोग बात कर रहे थे अ, वात की, है ना। वात बॉडी में कहीं पे भी मूवमेंट्स हैं, नर्वस नर्वस सिस्टम की है हमारी, तो वॉलेंट्री और इनवॉलेंट्री जितनी भी हमारी मूवमेंट्स होती हैं, नर्व्स की हैं या आर्टरीज़ की हैं, वो सारी वात से रिलेट हो जाती हैं।
जी।
तो तभी हम लोग बोलते हैं कि जब भी बॉडी में अ, और जब भी बॉडी में कोई भी पेन कहीं पे भी हो जा होती है, that is related to वात। और वात अकेली इतनी ज़्यादा डोमिनेंट है हमारी बॉडी में कि वात से आयुर्वेद में 80 दोष अकेले वात के कारण माने गए हैं और पित्त के कारण 40 दोष माने जाते हैं और सबसे ज़्यादा कम माने जाते हैं 20 दोष हैं जो कफ के कारण माने जाते हैं। कफ वाले लोग थोड़े से हैप्पी गो टाइप होते हैं, थोड़े से केयर फ्री टाइप होते हैं, तभी उनको ज़्यादा <laughs> टेंशन ज़्यादा नहीं लेते। और जो पित्त वाले होते हैं वो उनको एग्रेशन बहुत ज़्यादा हो, होता है, हाइपरटेंशन वगैरह होती है, तो उन उसके कारण 40 दोष होते हैं। और जो वात है, वात मेन रीज़न आ जाता है हमारे व्याधियों में। एक तो वो कृश होते हैं लोग और हाइपर एक्टिविटी होती है, हाइपर एक्टिविटी है तो अब सोचो कि वियर टेयर भी बॉडी में ज़्यादा होगी, तो इसलिए उससे रिलेटेड दोष भी ज़्यादा होते हैं। तो 80 व्याधियाँ हमारे आयुर्वेद में वात से रिलेटेड मानी गई हैं। अब आगे आ जाते हैं कि बॉडी में ये जो वात पित्त कफ है, इनके भी फर्दर हमने इन, इनके पांच पांच आगे हमारे भेद हम बताए हुए हैं।
जी।
वात के पांच भेद हैं आगे, पांच पांच टाइप के।
जी।
हाँ जी,
और इसी के साथ दीपक हमारे साथ जुड़ रहे हैं मनाली से। दीपक कहिएगा क्या समस्या है?
नमस्ते मैम।
नमस्ते।
मैम मेरा हर टाइम मतलब
जी।
समस्या है गला में कांटा की तरह फूले रहते हैं दिन में मतलब जलन होता है मतलब कांटे की तरह फूले रहते हैं चार शाम को चार बजे ज़्यादा होता है।
गला।
हाँ जी हाँ जी। पूरा कभी नीचे कभी ऊपर कभी गले गले में बना गले के पास वो कांटे की तरह फूले रहते हैं।
अ, ओके। ओके। देखो आपकी प्रॉब्लम कफ के साथ साथ आपकी प्रॉब्लम मुझे पित्त की भी लगती है, क्योंकि अगर सिर्फ कफ होती तो आपको चुभना नहीं चाहिए। अगर ये चुभन हो रही है it means आपके साथ में एसिडिटी की प्रॉब्लम भी आपकी है, वो आपका जो है बर्प वगैरह आते हैं, आपको रिगर्जिटेशन हो रही है आपके एसिड की, तो उसके कारण आपको चुभन हो रही है। तो आप ना मुलट्ठी ज़रूर लीजिए। आप मुलट्ठी लेंगे, मुलट्ठी मुंह में रख के उसको चूसते रहेंगे, उससे आपकी दोनों प्रॉब्लम ठीक हो जाएंगी। एक तो गले में जो आपके स्वेलिंग है वो ठीक हो जाएगी,
कौन सा दवाई?
स्वेलिंग ठीक हो जाएगी, और उससे आपकी जो कांटों जैसी चुभन हो रही है वो भी आप, आपकी उसी से ठीक हो जाएगी। ठीक है।
ये कौन सी दवाई मैम?
मुलट्ठी, मुलट्ठी, मुलट्ठी वो हर्ब होती है, वो आपको मिल जाएगी मार्केट से।
अच्छा।
ठीक है,
मुलोठी।
मुलेठी, यस, ठीक है।
जी, तो यानी कि गले में अगर कांटे हो तो मुलेठी लेकर उसे दूर किया जा सकता है। इसके साथ ही
गले में कांटे नहीं होते, गले में कांटे जैसी चुभन होती, चुभन होती है, तो कांटे जैसी चुभन होती है, तो वो एक तो होती है कि सिर्फ आपका अगर जैसे कफ के कारण होती है।
चुभन होती है, कांटे जैसे चुभन।
अब ये, ये जो चुभन होगी, चुभन में हमेशा कोई भी चीज़ वही चुभेगी जो एग्रेसिव होगी, है ना।
जी।
तो इसका मतलब है कि वहाँ पे पित्त का दोष उनके साथ वो कंबाइन कर रहा है कफ के साथ।
जी।
तो मुलट्ठी जो है that is pacifying.
जी।
मुलट्ठी जो हर्ब है वो एक तो मीठी तो है ही, पित्त को शाम शमन करती है, साथ में ये जो इनका गले में कफ की प्रॉब्लम है वो भी उसकी उससे ठीक हो जाएगी।
जी, जिस तरह से इंद्रजीत कौर आपने बताया कि वात से ही सीधा 80 समस्याएं आती हैं, तो उसके लिए क्या कुछ किया जाए कि कम से कम 40 तो दूर की जा सके?
ठीक है, अस्सी तरह के। हाँ, रियली एक्चुअली क्या है, हमें आ, मतलब जो भी हमारा सिस्टम है आज की डेट में हम लोग देखते हैं कि बहुत ज़्यादा हम लोग बहुत फास्ट स्पीड पे चल रहे हैं, है ना, बहुत ज़्यादा फास्ट हो रही है हमारी आज आज की लाइफ। तो अ, सबसे पहले तो मैं ये बोलूँगी कि अ, आज की डेट में नींद ठीक लेनी चाहिए हमें। अ, अ, मैंने वहाँ पे जोक्स इतने आते रहते हैं ना व्हाट्सएप पे, हम भी पढ़ते हैं, तो वहाँ पे ये लिखा हुआ है कि आजकल चौकीदार का काम भी लोगों ने ले लिया हुआ है, क्योंकि सोते नहीं है रात को डेढ़ डेढ़ दो दो बजे तक। तो ये जो कम नींद आ रही है ना लोगों को, वो मेन रीज़न है वात प्रकोप का, है ना।
जी। जी।
क्योंकि जो टाइम हमारा सोने का है उस टाइम पे हम लोग जाग रहे हैं, तो जाग रहे हैं तो नेचुरली जो 10 बजे से रात तक 2 बजे तक का टाइम है हमारा रात का, वो बॉडी ने अपना सोचो कि वियर टीयर के लिए रखा है, उसको रिफिलिंग के लिए रखा हुआ है कि हमारी जो बॉडी में दिनचर्या में हमारी जो प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, तो रात को वो सारी बॉडी रिजुविनेट करती है खुद को।
जी।
और उस टाइम जो हमारी जितने भी आप सोचो एनर्जी जनरेशन का काम है वो उसी टाइम पे होता है। दस बजे से दो बजे तक का हमारा टाइम है कि जो हमने खाना खाया हुआ है उसमें से कैसे उसमें पोषण तत्व उसमें बॉडी ने निकालने हैं और वो निकाल के उसने आगे उससे बॉडी को तर, तर्पण करना है। तो बट जब हम लोग सो ही नहीं रहे उस टाइम पे, बॉडी और ही काम में लगी हुई है। जब आप नहीं सो रहे तो नेचुरली आप कहीं ना कहीं बिजी हो। सो रहे हैं तो आपकी बॉडी अपना काम कर रही है। जब हम लोग जाग रहे हैं तो it means हमारे बॉडी कहीं ना कहीं और जगह बिजी है, तो उससे वो आपका प्रॉपर काम नहीं हो पाता। तो मेन अगर वात शमन की हम लोग बात करते हैं तो एक तो यही है आ जाता है कि आप अपनी नींद प्रॉपर रहें, दूसरा अपना खाना ठीक ठाक खाएं। अब नींद प्रॉपर लेंगे तो आपको सुबह मोशन भी ठीक ठाक होगा। हम्म?
और हिमाचल से परवीन जुड़ रहे हैं हमारे साथ। परवीन, कहिएगा क्या समस्या है?
जी ma'am good afternoon.
Good afternoon.
Ma'am मुझे जानना है जो डिस्क प्रॉब्लम होती है उसकी जैसे अब डॉक्टर से बात करते हैं तो वो बोलते हैं कि मतलब दवाई वगैरह तो बंद कर इसकी एक्सरसाइज ही होती है तब जाके ठीक होगी बाकी तो इसकी कोई मतलब मेडिसिन नहीं होती।
कौन सी प्रॉब्लम आपने बताई?
मैं डिस्क प्रॉब्लम जो बैक साइड में होती है हमारे पीछे।
बिल्कुल बिल्कुल, आप डॉक्टर साहब ने ठीक बताया है आपको।
जी।
जो डिस्क की प्रॉब्लम भी है, जैसे कि मैंने सर्वाइकल की पहले प्रॉब्लम बताया, ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी, हमारा जो पोस्चर है, हमारी स्पाइनल कॉर्ड है जो ऊपर से हमारे ब्रेन से लेके नीचे तक हमारी बॉडी को सप्लाई करती है, सारी नसें वहीं से होके जाती हैं, जो हमारी बॉडी की मूवमेंट्स हैं उसी से उसी से कोऑर्डिनेट होती हैं, ठीक है।
जी मैम। जी। जी।
तो ये जो डिस्क आपकी प्रॉब्लम आप बता रहे हैं वो भी इसीलिए होती है क्योंकि हम लोग, हमारा पोस्चर ठीक नहीं रह पाता है, या कहीं ना कहीं हम लोग वेट लिफ्ट कर लेते हैं, या हमारी बॉडी को, जैसे हम लोग हमेशा बोलते हैं, शास्त्रों में भी यही लिखा है कि जितने की आप कैपेबल हो आपको उतनी ही एक्सरसाइज करनी चाहिए, अपने बल से बढ़ के आपको कोई काम नहीं करना चाहिए।
जी मैम। जी। हाँ जी।
तो जब आप, जब हम लोग कई बार क्या होता है, लोग वेट लिफ्टिंग कर लेते हैं जितनी वो बॉडी नहीं उठा पाती, या कहीं ना कहीं कुछ ऐसा काम किया जाता है जो आपकी डिस्क में जो आ, हमारी डिस्क्स हैं वो डिस्प्लेसमेंट हो जाती है, वो अपनी जगह से हिल जाती हैं।
जी।
तो आपको नेचुरली जब कोई चीज़ यहाँ पे उस उसकी पोजीशन है और, और वो राइट और लेफ़्ट मूव कर जाएगी तो वहाँ से कितनी सारी नर्व्स आप सोचो निकल रही हैं जो आपके टांगों को और बैक को सप्लाई कर रही हैं, और वो सारी डिस्टर्ब हो जाएंगी। तो डिस्टर्ब हो जाएंगी, आपको पेन भी रहेगी उस जिस भी पोर्शन की आपकी प्रॉब्लम होगी। तो ये है कि आपको medicines जो हम लोग देते हैं वो एंटी इन्फ्लेमेटरी देते हैं या पेन को ठीक करने के लिए देते हैं, तो वो पेन ठीक हो जाएगी, बट एक्सरसाइज आपकी आपको कंटिन्यू करनी पड़ेगी।
यानी कि एक एक्सरसाइज से और आपका सही पोस्चर अगर होगा तो आपको डिस्क जैसी संबंधी समस्याओं से आपको छुटकारा मिल सकता है। इसी के साथ अंबाला से राजकुमारी हमारे साथ जुड़ गई है, कहिए क्या समस्या है?
लगता है संपर्क टूट गया है। तो आज का पूरा प्रोग्राम जिस तरह से हमारा खांसी जुकाम पर आधारित है, क्योंकि ये दिन चल रहे हैं कि लगातार लोगों को समस्याएं देखने को मिल रही हैं कि खांसी से लोग परेशान हैं, जुकाम से परेशान हैं।
हम्म।
और आपने बताया भी कि छोटे बच्चों को हनी दीजिए, अदरक दीजिए या फिर कपूर की भाप लीजिए।
हाँ, दर्द। हम्म।
तो मैं ये पूछना चाहूँगी हमारे दर्शकों के लिए कि ये जितने भी उपाय बताए हैं ये कितने लाभकारी हैं?
Hundred percent I would say कि अम, आप अगर रिलीजियसली इनको फॉलो करते हैं, सिंपल से अ, छोटे बच्चों को तो हमने जैसे इन मतलब न्यू बॉर्न भी हैं, इन्फेंट्स हैं, लाइक वो छोटे से बच्चे हैं, तो मैं क्या बोलती हूँ पेरेंट्स को कि आप उनका जो पिल्लो है, पिल्लो पे कैम्फर का ऑयल लगा दीजिए या एक हैंकी वहाँ पे आप साइड में रख दीजिए, उस पर ऑयल लगा के आप रख देते हैं, तो बच्चे ने सांस तो लेना ही लेना है ना, सांस लेगा तो वो वेपर्स अपने आप उस वो इनहेल करेगा, तो उससे काफ़ी हद तक उसको रिलीफ मिलेगा। अ, तो ये सबसे बेस्ट है बच्चों के लिए। तो
और इसी के साथ आईडी मिश्रा हमारे साथ जुड़ गए, कहिए क्या समस्या है?
मैडम घुटनों में दर्द है, ये पता करना था।
घुटनों में दर्द है।
जी।
आपकी एज कितनी है?
Sixty three.
हाँ जी,
सिक्सटी थ्री, तिरसठ।
63। ओके सर, देखो जैसे uh, हमारी जैसे बॉडी भी एक मशीनरी है, तो हम लोग जितना यूज़ करते हैं ना तो वियर टियर तो होती ही होती है हमारी बॉडी की भी। तो आपके लिए सबसे बेस्ट जो है, एक तो आप फ्लैक्स सीड्स ऑयल ले सकते हैं आप,
अच्छा।
वो आपको लेना चाहिए, और एक आपको सेवन सीड्स ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि ये कार्टिलेज फॉर्मिंग है फ्लैक्स सीड जो है। और medicines मैं मंडे से अ, आपको अ, लेना शुरू करूंगी कि अगर आपको कोई मेडिसिन की रिकमेंडेशन चाहिए, so we will be taking it from Monday. तो आपको एक तो लोकल एप्लीकेशन अब आपको ऑयल की लेनी चाहिए, बाकी आपको फ्लैक्स सीड और सेवन सीड्स मुझे लगता है आपको कॉन्टीन्यूसली लेना चाहिए। उससे आपका जो कार्टिलेज है, वहाँ पे जो कार्टिलेज की कमी हो गई है, तो वो दोबारा से रीजुविनेशन उसकी शुरू हो जाएगी। और लोकली आप गर्म पानी से टकोर करनी शुरू करो, उससे भी आपकी काफ़ी हद तक पेन ठीक हो जाएगी।
गर्म
हाँ जी,
पानी सिकाई से?
हाँ जी, गर्म पानी में नमक डाल के उससे आप टकोर कीजिए,
जी।
उससे आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। बट ये कि रीजनरेशन का काम करना है हमने, अंदर से कार्टिलेज को फॉर्मेशन उसकी दोबारा से ठीक ठाक करनी है, तो उसके लिए फ्लैक्सीड ऑयल और ये दोनों चीज़ें बहुत अच्छी रहती हैं। आज सेवन सीज आपने कॉड लिवर ऑयल जो हम लोग लेते हैं ना सेवन सीज का, वो।
इसके साथ ही राजकुमारी दोबारा से अंबाला से हमारे साथ जुड़ गई है, कहिए क्या समस्या है?
हाँ जी, हाँ जी।
मैम मैंने मैं, मेरे को त्रिफला पाउडर बोला था आयुर्वेद हॉस्पिटल से मैं दिखाए दिखाने के लिए गई थी।
हाँ जी।
हाँ जी तो वो जो त्रिफला पाउडर है तो वो बोलते थे कि एक चम्मच आप सुबह या रात के समय ले सकते हो तो पेट आपका पूरी तरह से साफ़ हो जाएगा। मेरा पेट पूरी तरह से साफ़ नहीं होता।
अम, मैम त्रिफला अपना काम कर रहा है, आप उसको क्या रात को लेते हैं?
नहीं एक बार मैंने सिर्फ़ लिया और उसके बाद मैं ले नहीं पाई क्योंकि वो एकदम जैसे चम्मच मुँह में डाला ऊपर से उन्होंने कहा कि गुनगुना पानी डालना तो वो गले में जाके लग गया था सूखा पाउडर। तो मैं ये पूछना चाहती हूँ कि उसको मैं किस तरह से लूँ कि जिस तरह मैं लगातार लूँ और मेरे को ये आराम आ जाए।
हाँ, उसके लिए आप ना उसको गर्म पानी में भिगो लो।
अच्छा जी।
आप उसको भिगो लो, थोड़ी देर उसको पड़ा रहने दो, आधे घंटे बाद उसको अच्छी तरह से मिक्सिंग करके आप उसको एज it is P लीजिए, साथ में पाउडर और पानी दोनों। जितना आप ले पाओ उतने ही पानी में आपने उसको भिगोना है। कई बार होता है कि हम लोग अब पूरे ग्लास में आप डालोगे तो पूरा ग्लास आप पानी पी नहीं पाओगे।
हाँ जी।
ठीक है, तो थोड़े से ग्लास में आप, थोड़े से पानी में आप उसको मिक्स कर लीजिए और, और वो पानी ऐसे एज it is आप हिला के अच्छी तरह से उसको आप आ, मतलब ले सकते हो, तो वो आपको फिर उतनी प्रॉब्लम नहीं करेगा कि आपको अरुचि हो जाती है कई बार हमें मेडिसिन से, तो हम उस मेडिसिन को नहीं ले पाते, तो इससे आप ठीक ठाक से ले पाओगे आप।
अच्छा मैम एक वो बोल रहे थे कि आप त्रिफला पाउडर से अपनी आँखें भी धो सकते हो क्या उसका पानी बॉयल करके ठंडा करके धोनी है आँखें?
नहीं नहीं नहीं, जैसे आपने अभी भिगोना है ना, उसको आधा घंटा भिगो दो या ओवरनाइट आप किसी कांच के बर्तन में आप भिगो सकते हो।
हाँ जी। हाँ जी।
और उससे ऊपर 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 जो उसका साफ सा पानी आ जाएगा, आप उस पानी को ड्रॉपर के साथ निकाल सकते हो ऊपर से और उससे आप वॉश कर सकते हो अपनी आईज़ को।
Okay thank you so much ma'am thank you so much.
okay okay. तो
इसी के साथ जैसे एक हमारे कॉलर ने पूछा था कि घुटनों की समस्या लगातार रहती है और आजकल देखा भी जाता है कि हर एक घर में किसी न किसी को घुटनों की समस्याओं से दो चार होना पड़ता है, तो आपने बताया कि गर्म पानी की टकोर की जाए या फिर या फिर फ्लैक्स सीड ली जाए।
हम्म हम्म। Flax seeds they are very good actually. Cartilage हमें आ, होता क्या है, एक तो ड्राइनेस, अगेन वही तीन चीज़ों पे आस आसपास मेरा सारी चीज़ें घूमेंगी, तो इसमें भी यही होता है कि ड्राइनेस हो जाती है।
जी।
उसमें जब हम लोग, जैसे हम लोग कोई चीज़ को ज़्यादा चलाते हैं तो ड्राइनेस हो जाएगी, ड्राइनेस हो, होगी तो लुब्रिकेशन हमें ज़रूरी है, लुब्रिकेशन।
और इसी के साथ महाराष्ट्र से रमेश हमारे साथ जुड़ गए हैं। रमेश कहिएगा क्या समस्या है?
मैडम मेरा इंट्रामेडुलरी ट्यूमर एक्सेशन ऑपरेशन हुआ है तो सेंसेशन नहीं आ रहा है नौ दस महीने हो गए। हेलो।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
इंट्रामेडुलरी ट्यूमर एक्सेशन यानी कि मज्जा रज्जु में से उसने कुछ ट्यूमर निकाले तो नौ महीने हो गए बराबर अभी।
हम्म।
तो पैरों में जॉइंट सेंसेशन नहीं आ रहे।
हम्म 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 ओके, एक्चुअली मुझे लगता है आपकी कोई ना कोई उसमें अ, जो नर्व है दैट हैज़ बीन कट है ना, जो वहाँ पे पार्ट आपका जो सप्लाई करती है सेंसेशन की, सर्जरी के दौरान आपकी वो शायद मुझे लगता है कि वो नर्व कट गई है जिससे आपको सेंसेशन नहीं आ पा रही है। या फिर कई बार होता है कंप्रेशन हो गई होगी, जैसे वो कहीं ना कहीं दब गई होगी तो भी हमें सेंसेशन नहीं आ पाती। तो आपके लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन शिलाजीत है। आप अगर शिलाजीत के एक एक ड्रॉप लेनी शुरू करेंगे तो with the passage of time, जैसे नाइन मंथ्स आप आप बता रहे हैं आपको हो गए, तो ऑलमोस्ट मुझे लगता है पंद्रह बीस दिन में आपको रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा अगर आप शिलाजीत लेते हो। Shilajit is the best medicine जिसमें नेचुरल से उसके सारे न्यूट्रिएंट होते हैं, तो you start taking that. I थिंक फोन कट गया हुआ ना।
जी जी, तो इसके साथ आज आपने बताया कि शिलाजीत का क्या उपयोग है, त्रिफला पाउडर का क्या उपयोग है, और इसके साथ आपने ये भी बताया कि हनी को हम किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, अदरक से किस तरह से खांसी दूर कर सकते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद रहने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you.
फिलहाल नमस्कार।